इंडिया और अश्टेलिया के वीच उडिया इंवले वाजों ने डूवोई लूट रिया अश्टेलिया ने स्रीज पर दो एक से किया कप्जा जी यहां दोस्तों नमस्कार इससे पहले अगर आप नए हैं तो चनल को सब्सक्राइब जरूर करें इस्पोर्ट को खबरें के लिए जुड़े रहें लगातार हमारे साथ आखिरकार वन्डे वीच कप से पहरे भारतीय टीम को बड़ा जटका लगा अश्टेलिया ने वन्डे स्रीज पर दो एक से कपजा कर लिया है पहला मैच भारत ने जीता था महीं बात करें दूसरे और तीसरे मैच मेच को जीत कर अश्टेलिया ने स्रीज पर कबजा कर लिया है एडम जॉंपा ने चाल विकट जटके अश्टेलिया जीत के साथ ही वन्डे में सीर्ट स्क्रम की टीम बन दे कप्तान इस्मित का वल्ला सांत रहा लेकिन उन्होंने अश्टेलिया टीम का नित्रत सांदार तरीके से किया पहले टेस्ट में जीत और ड्रा करवाई और अब तीन मैचों की इस सीरीज को जीत लिया अश्टेलिया ने टीम इंडिया को एक कई सरनों से मात दे भारतीय टीम के वल्लेबाजों ने लुटिया खराब कर दे हर्दिक पांडिया के संदार सुरुवाती स्पैल और कुल्दी प्यादों की फिर्की ने अश्टेलिया वल्लेबाजों पर लगाम कसी लेकिन भारतीय वल्लेबाजे टिक कर खेल नहीं सके विकट फेकते रहे अश्टेलिया खिलाडी ने टेस्ट मैच में भारत दो एक से जीता था अश्टेलिया ने तीसर और अंतिम वंडे में भारत के खिलाप उंचा सोबर में सिम्टेनेस से पहले 279 रन का चुनोती पूर्डू स्कोर खड़ा किया अश्टेलिया का स्कोर 5 विकट पर 138 रन रहा था लेकिन कैरी और मार्क इस्टेनिस ने 25 के बीच 6 विकट के लिए 85 रन की साज़धारी तथा सीनेवेट ने 26 और इस्टेर एगर ने 7 रेक बीच 8 विकट के लिए 22 रन की साज़धारी से महमान टीम को दबदब बनाया फिर मीचल स्टार्क और एडम जमपा ने अंतिम विकट लिए मातपूर 22 रन जोड़े एस्टेलिया ने टास जीत कर बल्ले बाजी का फैसला किया जिसके बाद मीचल मार्क ने 47 गिदो में 47 रन और दोनों कुलदीप की गेदो का सिकार बने एलेक्स केरी ने 46 गेदो में 38 रन जोड़ लिये थे पर वह भारत के इस्टार के इस्टार के जहां से में फसकर पाविलियन पहुंच गया निचले करब में इस्टेलिया को अच्छा इसकुर बनाने में मदद थी इस तरह अस्टेलिया नों दो एक से स्रिच पर कब्जा कर लिया और टीम इंडिया बुरी तरह से सर्मना हार का सामना करना पाव आज की वीडियो में बस इतना ही वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत सुक्रिया अगर आपने हैं तो चनलों के सब्सक्राइब जरूर कर झाल